आज हम एक रोचक प्रयोग के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है oersted का प्रयोग। तो चलिए इसके इतिहास के बारे में जाने पहले। oersted ने खोज की थी कि जिस प्रकार चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, ठीक उसी प्रकार से किसी तार में बिजली प्रवाहित हो रही हो तो उसके चारों ओर भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो इसको देखने के लिए ही आज हम एक प्रयोग करने वाले हैं। तो इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी, चलिए जानते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगी एक टेप, एक बैटरी, कंपास यानी कि दिशा सूचक यंत्र और रेजिस्टर, वायर यानी कि तार और कैंची। इस experiment को करने से पहले ध्यान दें कि जो बैटरी यूज़ करें वह रिचार्जेबल बैटरी ना हो और कंपास को जांच लें कि वह सही से काम कर रहा हो, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। फिर चलिए बढ़ते हैं प्रयोग की तरफ। सबसे पहले वायर का एक टुकड़ा काटें और उसके दोनों छोरों से रबर को हटा दें। जैसे कि हमने यहाँ पे एक तार लिया और उसका एक टुकड़ा कैंची की सहायता से काट लिया। फिर हमने उस तार के दोनों छोरों से रबर को हटा दिया। फिर हमने तार के छोर को, तार के उसी एंड को बैटरी के टर्मिनल से टेप की सहायता से जोड़ दिया, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है। अब सर्किट को कंपास के तरफ लाएं, उसको कंप्लीट करते हुए, यानी कि तार का जो छोर था उसको बैटरी के दूसरे टर्मिनल से जोड़ते हुए कंपास की तरफ लाएंगे तो देखेंगे कि कंपास की सुई घूमने लगेगी। कंपास की सुई जिस दिशा में घूमेगी वह Maxwell right hand screw rule की बताई दिशा के समान होगी। अब देखते हैं कि सर्किट की दूरी से कंपास की सुई का घूमना कैसे प्रभावित होता है। जैसे जैसे हम सर्किट को कंपास के पास लाते गए वैसे वैसे कंपास की सुई तेजी से घूमने लगी। अब देखते हैं कि जैसे ही हमने करंट की दिशा बदली वैसे ही सर्किट कंपास की सुई दूसरी दिशा में घूमने लगी। जैसे हमने पहले देखा था कंपास की सुई दूसरी दिशा में घूमी थी और अब हमने करंट का डायरेक्शन बदल दिया तो कंपास की सुई दूसरी दिशा में घूमी।
अब हमने क्या किया कि सर्किट में एक रजिस्टर को जोड़ दिया। सर्किट में रजिस्टर के जोड़ने से सर्किट में करंट कम हो गया, तो सुई का घूमना भी कम हो गया। हमने रजिस्टर को इस प्रकार जोड़ा है जैसा यहाँ दिखाया गया है। अब जैसे ही हमने रजिस्टर को जोड़ दिया और सर्किट को कंप्लीट किया तो सर्किट में करंट कम हो गया, तो इसलिए सुई का घूमना भी कम हो गया। तो इससे हमें पता चलता है कि सुई का घूमना करंट पे डिपेंड करता है। Thanks for watching.